हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स 2024 का सुबह सुबह आप सभी का विज्ञान का पेपर वायरल हो चुका है, तो इसका आप संपूर्ण हल देख के पेपर देने चले जाइए। देखिए, पेपर का सेट ईओ है और पूर्णांक टोटल सत्तर नंबर का और समय जो रहेगा तीन घंटा पंद्रह मिनट का संपूर्ण समय है। इसके कुछ निर्देश हैं जो आप पहले से जान रहे हैं। चलिए सवाल को आपको बता देते हैं, जिससे कम से कम समय में सभी सवाल आपका कंप्लीट करा दें। देखिए, खंड अ में उपखंड क है, इसमें बहुविकल्पी प्रश्न है। सभी प्रश्नों को आप एक बार देख लीजिए। पहला प्रश्न आपका क्या है कि किसी वस्तु से बड़ा आभासी प्रतिबिंब बनने वाला दर्पण कहलाता है। यानी कि देखिए, बड़ा प्रतिबिंब भी बनना चाहिए और कैसा बनना चाहिए, आभासी बनना चाहिए। तो किसके द्वारा बनता है, तो ये बनता है आपका अवतल दर्पण के द्वारा। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही होगा। देखिए, अवतल दर्पण के द्वारा छठवां कंडीशन आप लोग पढ़ते होंगे तो उसमें आपका आभासी प्रतिबिंब बनता है, आभासी और बड़ा प्रतिबिंब बनता है और सीधा भी बनता है, ठीक है, और दर्पण के पीछे बनता है। इसमें अवतल दर्पण के द्वारा भी आपका आभासी प्रतिबिंब बनता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए आभासी बनता है, लेकिन वस्तु से छोटा प्रतिबिंब बनता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपसे पूछा है बड़ा, तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। देखिए, सुबह सुबह एकदम पेपर वायरल हुआ है, आप इसको एक घंटा पहले भी इस पेपर को देख के चले जाएंगे तो आप मैक्सिमम सवाल करके चले आएंगे, ठीक है। देखिए, दूसरा नंबर का सवाल क्या है कि मानव नेत्र जिस भाग पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनाता है वह कहलाता है, तो उसे क्या कहते हैं, तो उसे दृष्टिपटल कहते हैं, या दृष्टिपटल को ही क्या कहते हैं, रेटिना कहते हैं। तो दोनों चीज़ याद रखिएगा। तो रेटिना पर या दृष्टिपटल पर आपका प्रतिबिंब बनता है। फ्रेंड्स, इसके साथ में मानव नेत्र के बारे में आप जरूर इन सभी पॉइंटों को पढ़ लीजिएगा कि निकट दृष्टि दोष क्या है और दूर दृष्टि दोष क्या है। इन दोषों को पढ़ के जरूर आप पेपर में चले जाइएगा। एकदम वायरल ये क्वेश्चन है इस साल का, तो आप जरूर इस दोनों क्वेश्चन को आप तुरंत देख लीजिए और देख के चले जाइए। अगला देखिए कि श्वेत प्रकाश का कौन सा रंग कांच में प्रिज्म से गुजरने पर अधिकतम विचलन होता है। तो यहाँ पे देखिए आपको अधिकतम विचलन किसमें होता है, तो अधिकतम विचलन आपका बैगनी रंग में सबसे ज़्यादा अधिकतम विचलन होता है। यहाँ पे एक कंसेप्ट बता देते हैं, उसे आप सीख लीजिए। एक आपसे प्रश्न बार बार पूछता है विचलन के बारे में, एक पूछता है प्रकीर्णन के बारे में। विचलन हुआ, प्रकीर्णन हुआ और अपवर्तनांक हुआ, अपवर्तनांक। तो देखिए यहाँ पे एक तरफ होता है अधिकतम, अधिक किसमें होता है, और एक तरफ थोड़ा सा लिख लीजिए लाल, आ, लाल करे कम, ठीक है, कम किसमें होता है। देखिए अधिकतम की बात कहेगा यानी अधिक की बात कहेगा तो हमेशा बैगनी रंग में सबसे ज़्यादा अधिक होता है, तो विचलन सबसे अधिक बैगनी का, प्रकीर्णन भी अधिक बैगनी का, अपवर्तनांक भी अधिक बैगनी का होता है। लेकिन कम कहेगा तो लाल याद रखिएगा, तो लाल का क्या होता है, ये तीनों कम होता है, यानी विचलन कम किसका होता है, तो लाल रंग का, प्रकीर्णन कम किसका रंग का होता है, लाल का, अपवर्तनांक किसका कम होता है, तो लाल रंग का होता है, ठीक है। इसके साथ में एक बस आप याद रखिएगा तरंग दैर्ध्य के बारे में। तरंग दैर्ध्य इसका उल्टा होता है, तरंग दैर्ध्य, तरंग दैर्ध्य के बारे में अधिक पूछेगा तो अधिक जो होता है लाल रंग का अधिक होता है, ठीक है, उसका उल्टा होता है। तरंग दैर्ध्य लाल रंग का अधिक और कम किसका होता है, तो कम होता है बैगनी रंग का, ठीक है। इस पॉइंट को एकदम क्लियर रखिएगा, ये आपके पेपर में हंड्रेड परसेंट इसमें से एक सवाल आपको देखने के लिए मिलेगा। एकदम ये सुबह सुबह वायरल पेपर हुआ है, सभी क्वेश्चन आपको बता दे रहे हैं और जाके आप बस डायरेक्ट आपको ऑप्शन पर टिक मारना रहेगा, ये देख लेंगे वीडियो। तो अगला देखिए कि एक विद्युत केतली से होकर प्रवाहित विद्युत धारा को दुगुना कर दिया जाए तो उत्पन्न उष्मा हो जाएगा। तो यदि धारा को दुगुना किया जाएगा ना तो उष्मा हमेशा क्या हो जाएगा, उसके स्क्वायर के रूप में होगा। तो दो गुना है तो दो का स्क्वायर क्या होगा, दो दुना के चार, यानी कितने गुना होगा, चार गुना हो जाएगा। कैसे हो रहा है, तो देखिए एच इक्वल टू उष्मा का फार्मूला होता है आई स्क्वायर आर टी। यदि धारा दुगुना होगा तो दो का स्क्वायर कर दीजिएगा, चार गुना हो जाएगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए पांचवा नंबर का सवाल कि एक विद्युत चुंबक क्रोड बनाने के लिए सबसे अधिक उपयुक्त पदार्थ कौन सा है? तो विद्युत चुंबक का क्रोड यदि बनाना है तो सबसे अधिक उपयुक्त पदार्थ जो होता है मुलायम लोहा का प्रयोग करते हैं। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इसका सही जवाब बी ऑप्शन सही है, ठीक है। अगला देखिए छठवां नंबर का आपका सवाल क्या है। छठवां नंबर का सवाल को ध्यान से देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा किरण आरेख सही है? देखिए मुख्य अक्ष के समांतर चलने वाली प्रकाश किरण जब यहाँ से आपका परावर्तित होता है तो कहाँ से मुख्य फोकस होकर जाता है, या ये देखिए द्वितीय फोकस होकर जाता है, या अवतल दर्पण के द्वारा मुख्य फोकस से आती हुई प्रतीत होता है, या ऐसे चला जाता है, ठीक है। तो इसमें आपका सही जवाब जो होगा सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। तो किरण आरेख जो होता है ये आपका अवतल लेंस है, अवतल लेंस का सही किरण आरेख देखा जाए तो इसमें सी वाला ऑप्शन सही है आपका। अगला देखिए सातवां नंबर का, विद्युत मोटर एक उपकरण है जो परिवर्तित करता है। तो विद्युत मोटर जो होता है विद्युत ऊर्जा को किसमें परिवर्तित करता है, यांत्रिक ऊर्जा में, यानी कि विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करने का काम कौन करता है, मोटर करता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही है, ठीक है। देखिए इसके अलावा कुछ फार्मूला आपको बता देते हैं कि वक्रता त्रिज्या आर जो होता है फोकस दूरी का दुगुना होता है कैपिटल एफ का। तो एक फार्मूला ये याद रखिए, बहुत पेपर में पूछता है, या इसी फार्मूला को इस प्रकार भी लिखता है कि फोकस दूरी होता है कैपिटल आर का आधा होता है। ये फार्मूला आपसे बहुत पूछता है। इसके अलावा फार्मूला शक्ति का फार्मूला याद रखिएगा वी आई होता है, या आई स्क्वायर आर ठीक, या इसके अलावा आप we square upon are याद रखिएगा, ये फार्मूला शक्ति का फार्मूला होता है। साथ में एक फार्मूला और बता देते हैं उष्मा का। देखिए उष्मा का formula I square R T joule, या इसके अलावा आपको होता है कि आई आई यहाँ पे वी आई टी होता है, या साथ में आपको होता है कि V square R T joule में होता है। ये उष्मा का फार्मूला सभी आपके हैं, जितने भी फार्मूला आपको बताएँ बार बार फार्मूला को बता रहे हैं, जिसको आप याद रखिएगा। इसके अलावा दर्पण का फार्मूला आपको कई बार बताएँ, दर्पण का फार्मूला आप याद रख सकते हैं कि वन अपन एफ बराबर one upon V plus one upon U होता है। जबकि लेंस का फार्मूला आप याद रखिएगा कि लेंस का फार्मूला यही होता है कि वन अपन एफ बराबर one upon V minus one upon U होता है। दर्पण रहेगा तो यहाँ प्लस लीजिएगा और लेंस रहेगा तो यहाँ पे माइनस लीजिएगा। तो इन सभी फार्मूला को आप ध्यान जरूर रखिएगा। देखिए उपखंड ख जो है कह रहा है कि शुद्ध वायु होता है। तो शुद्ध वायु क्या होता है? कह रहा है समांगी मिश्रण होगा, ये धातुओं का मिश्रण है, यौगिकों का मिश्रण है। तो यहाँ पे शुद्ध वायु क्या है? उपयुक्त में से कोई नहीं है। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए आपका नौवां नंबर का कि एल्कीन है। देखिए यहाँ पे तीन फार्मूला आपको बता देते हैं। एक होता है एल्केन, एकदम सुबह सुबह के वायरल पेपर है, ठीक है, तो इसको हम देख लीजिए, एल्केन, एल्कीन और एक होता है एल्काइन। देखिए एल्केन का जो फार्मूला होता है वो होता है कि C N H two N plus two होता है। एल्कीन का जो होता है C N H two N होता है और यहाँ पे एल्काइन जो होता है C N H two N minus two होता है। ये होता है आपका एल्केन, एल्कीन, एल्काइन का फार्मूला। यहाँ पे पूछा है एल्कीन, देखिए एल्कीन क्या है, यहाँ पे जो जितने कार्बन की संख्या होगा उसका दुगुना यदि जो होगा हाइड्रोजन की संख्या होगा, तो यहाँ पे देखिए तीन कार्बन की संख्या तो इसका दुगुना कीजिए, तीन दुना के छः, यानी कि यही आपको क्या हो जाएगा एल्कीन का फार्मूला हो जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे देखिए ये दो कार्बन की संख्या दो है, दो दुना के चार, चार में से दो घटाएंगे दो, यानी कि ये एल्कीन एल्काइन का फार्मूला, इस फार्मूला पर बैठ रहा है तो एल्काइन हो जाएगा। इसके अलावा तीन दुना के छः दो आठ, यानी कि दो दुगुना करने के बाद इस दो दो जोड़ रहे हैं आठ हो रहा है, तो इसका मतलब ये एल्केन का हो जाएगा। ये भी आपका एल्केन का फार्मूला होगा, इस पर आप रख के चेक करके देख लीजिएगा। अगला देखिए दसवां नंबर का जो सवाल है आपका कि शुद्ध जल का पीएच मान होता है, तो शुद्ध जल का पीएच मान आपका सात होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए आपका शुद्ध जल का कहेगा तो सात, या उदासीन का भी कहेगा तो उदासीन का भी पीएच मान सात होता है। अम्ल का जो पीएच मान होता है यहाँ पे याद रखिएगा, अम्ल का पीएच मान जीरो से आ, सात से कम होता है, सात से अम्ल का पीएच मान सात से कम, क्षार का कहेगा तो सात से अधिक होता है, ठीक है, सात से अधिक, ठीक। ये सभी प्रश्न आप याद रखिएगा। ग्यारहवां नंबर देखिए कि आवर्त सारणी के तीसरे आवर्त में बाएं से दाईं ओर जाने पर क्या होता है? जब बाएं से दाएं साइड जाए जा पहुंचते हैं तो उसमें परमाणु क्रमांक में तो आपकी वृद्धि होता है, लेकिन परमाणुवीय आकार में कमी होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही होगा आपका। यहाँ पे बारह नंबर का सवाल देखिए कि कॉलम ए को कॉलम बी से मिलान करना है, यानी प्लास्टर ऑफ पेरिस। तो यहाँ पे देखिए आपको फार्मूला बता देते हैं कुछ जिसको याद रखिएगा। प्लास्टर ऑफ पेरिस का फार्मूला बता देते हैं कि जैसे देखिए यहाँ पे क्या होता है, C A S O four half H two O होता है, ये प्लास्टर ऑफ पेरिस का फार्मूला होता है। फिर इसके बाद आप ब्लीचिंग पाउडर का फार्मूला याद रखिएगा, तो ब्लीचिंग पाउडर का फार्मूला होता है सी, ब्लीचिंग पाउडर का फार्मूला होता है आपका, देखिए यहाँ पे C A O C L two bleaching powder का फार्मूला हो जाता है, जबकि सोडियम बाइकार्बोनेट का होता है N A H C O three हो जाता है, ठीक है। तो इन फार्मूला को आप साथ में याद रखिएगा। अब देखिए प्लास्टर ऑफ पेरिस का जो निर्माण होता है कहाँ पे प्रयोग करते हैं, तो मूर्ति के निर्माण में करते हैं, ठीक है। और ब्लीचिंग पाउडर का जो प्रयोग करते हैं कहाँ पे करते हैं, कीटाणुनाशक जीवाणु रहित के रूप में करते हैं। सोडियम बाइकार्बोनेट का प्रयोग कहाँ पे करते हैं, तो ये करते हैं आपका, देखिए सोडियम बाइकार्बोनेट का जो प्रयोग होता है प्रति अम्ल के रूप में, और कास्टिक सोडा का जो प्रयोग होता है साबुन के निर्माण में करते हैं। तो देखिए ए का सेकेंड है तो ए का सेकेंड देखिए ये मिल रहा है, बी का फर्स्ट है तो बी का फर्स्ट में ये मिल रहा है, और सी का चौथा है तो सी का चौथा है, और डी का तीसरा तो डी का तीसरा है। तो इसका मतलब बी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। तो साथ में इन सभी फार्मूला को भी आप याद रखिएगा, ठीक है। एक धावन सोडा होता है, धावन सोडा, इसका फार्मूला देखिए आपको बता देते हैं। धावन सोडा को होता है आपका N A two C O three dot ten H two होता है। ये धावन सोडा के भी फार्मूला होता है, यानी कपड़े धोने वाला सोडा। तो इस फार्मूला के भी साथ में आप याद रखिएगा। इस, इसके अलावा जिप्सम का एक फार्मूला बता देते हैं, जिप्सम, जिप्सम, ये जिप्सम का फार्मूला याद रखिएगा आप कि C A S O four dot two H two O होता है ना। तो ये जिप्सम का फार्मूला। तो जितने फार्मूला बताए इन सभी फार्मूला को एक बार आप ध्यान जरूर रखिए। देखिए अगला प्रश्न आपका है कि निम्नलिखित में से मेथिल ऑरेंज मिलाने पर कौन सा लाल हो जाता है। देखिए मेथिल ऑरेंज में यदि आप अम्ल मिलाते हैं, मेथिल ऑरेंज में यदि आप अम्ल मिलाते हैं तो उसका रंग कैसा हो जाता है, लाल होता है। तो इसमें अम्ल देखिए तो क्या है, H two S O four क्या है, एक प्रकार का अम्ल है, इसे ही मिलाएंगे तो लाल रंग मिलेगा। तो ये इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा।
अब देखिए उपखंड ख के प्रश्न को देखते हैं, चौदह नंबर, नवीकरणीय ऊर्जा का एक पर्यावरण हितैषी स्रोत है। नवीकरणीय ऊर्जा के अंतर्गत कौन कौन सी ऊर्जाएँ आती हैं? जैसे पवन ऊर्जा हो गया, सौर ऊर्जा हो गया, ये सब जो होते हैं नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत के अंतर्गत आते हैं। तो देखिए नवीकरणीय स्रोत इसमें देखेंगे तो क्या है, पवन ऊर्जा एक नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, पंद्रह नंबर देखिए कि मेंडल प्रसिद्ध है, तो मेंडल किस लिए प्रसिद्ध है? तो ऑप्शन आनुवंशिकता के क्षेत्र के लिए या डीएनए के खोज के लिए, सुजननी के लिए या जैव विविधता के संरक्षण के लिए। ठीक है, तो मेंडल जो आपके प्रसिद्ध थे तो मटर के पौधे पर इन्होंने अपनी खोज किया और मेंडल प्रसिद्ध आनुवंशिकता के लक्षण के लिए हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, मेंडल प्रसिद्ध है आनुवंशिकता के क्षेत्र में। सोलहवां नंबर का प्रश्न है कि शुक्राणु का निर्माण कहाँ होता है? तो आपको बताना है कि जो शुक्राणु होता है इसका निर्माण कहाँ पे होता है। तो शुक्राणु का जो निर्माण होता है ये आपका वृषण में होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए आपका सत्रह नंबर का जो सवाल है कि कूपिका यानी कि वायु कोष्ठिका पाई जाती है, यानी कि वायु कोष्ठिका कहाँ पे पाई जाती है? ये कूपिका के बारे में आपको कई बार बता चुके हैं कि जो कूपिका होती है ये आपके फेफड़ों में पाई जाती है। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए पौधों में जल के परिवहन हेतु होता है, तो जल के परिवहन हेतु कौन सा होता है? तो ये जाइलम होता है। तो यहाँ पे इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ज और ल मिला के जल हो जाएगा, इसका मतलब कि पौधों में जल का परिवहन कौन करता है? तो जाइलम करता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही है। उन्नीस नंबर का देखिए कि एक स्वस्थ व्यक्ति में सामान्य रक्तदाब कितना होता है? तो एक सौ बीस बटा के अस्सी ये होता है। तो एक स्वस्थ व्यक्ति में सामान्य रक्तदाब एक सौ बीस बटा के अस्सी होता है। बीसवां नंबर कि निम्नलिखित में से कौन भारत के जल पुरुष के नाम से प्रसिद्ध है? तो भारत के जल पुरुष के नाम से जो प्रसिद्ध है उस व्यक्ति का नाम है राजेंद्र सिंह। तो यहाँ पे इसका सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन सही होगा। ठीक है, देखिए खंड ब जो है पहला इक्कीस नंबर का सवाल है इसमें कि उत्तल दर्पण द्वारा उसके ध्रुव और अनंत के बीच रखे एक बिंब के प्रतिबिंब बनने वाला नामांकित किरण आरेख बनाए तथा बने हुए प्रतिबिंब के गुण बताना है। वाहनों में उत्तल दर्पण के पश्च दृश्य देखने के रूप में वरीयता क्यों दिया जाता है? तो ये प्रश्न आप देख लीजिए एक बार, और यहाँ से एक प्रश्न याद रखिएगा कि उत्तल दर्पण का जो प्रयोग होता है वाहनों में पीछे का दृश्य देखने के लिए प्रयोग करते हैं। बाईसवां प्रश्न आपका जो पढ़ना है कि चित्र बनाकर समझाइए कि दीर्घ दृष्टि दोष कैसे संशोधित किया जाता है एवं दीर्घ दृष्टि दोष युक्त नेत्र के निकट बिंदु पचहत्तर सेंटीमीटर, इस दोष को दूर करने के लिए आवश्यक लेंस की फोकस दूरी क्या होगी? सामान्य नेत्र का निकट बिंदु दिया है पच्चीस सेंटीमीटर। ठीक है, तो यहाँ पे आपको बता दें कि आप इस प्रश्न को जरूर एक बार देख लीजिए कि निकट दृष्टि दोष क्या होता है, दूर दृष्टि दोष क्या होता है। तो देखिए दूर यहाँ पे दीर्घ दृष्टि दोष को दूर करना है तो आपको चश्मे में उत्तल लेंस का प्रयोग करना पड़ता है, तो उत्तल लेंस, ठीक है। तो दीर्घ दृष्टि दोष को दूर करना है तो उत्तल लेंस का आप प्रयोग करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे पचहत्तर सेंटीमीटर, पच्चीस सेंटीमीटर है, तो इस सवाल को आप जरूर एक बार लगा लीजिए। जितना भी प्रश्न बता रहे हैं इन सभी प्रश्नों को एक बार आप देख लीजिए। तेईसवां नंबर, किसी चालक का प्रतिरोध किन किन बातों पर निर्भर करता है? एक विद्युत बल्ब 80 वोल्ट पर संचालित करने पर 10 एम्पियर विद्युत धारा लेता है। बल्ब को 240 वोल्ट पर संचालित करने के लिए कितने प्रतिरोध उसके श्रेणी क्रम में जोड़ना चाहिए जिससे यह उतनी ही धारा ले? ये चार नंबर का है। Are equal to क्या होता है? Rho L upon rho L upon A होता है। ये प्रतिरोध किस पर निर्भर करता है? पदार्थ की प्रतिरोधकता पर, लंबाई पर और अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल पर प्रतिरोध क्या करता है? निर्भर करता है। तो ये आपको लिखना पड़ता है। ये आपके सामने सवाल, इन सवाल को एक बार देख लीजिए, ठीक है। जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सभी क्वेश्चन आपको बता देते हैं। चौबीस नंबर देखिए, किलोवाट घंटा क्या होता है? तो देखिए किलोवाट घंटा का जो फार्मूला होता है आपको बता देते हैं। किलोवाट घंटा का फार्मूला होता है वी आई टी अपान एक हज़ार होता है, और ये का वोल्टेज है, धारा है और समय अपान एक हज़ार, ये किलोवाट घंटा का फार्मूला होता है। इस परिभाषा को थोड़ा सा आप जरूर से एक बार देख लीजिए। एक किलोवाट घंटा कितने जूल के बराबर होता है ये भी बताना है। एक विद्युत केतली 220 वोल्ट दो दशमलव दो किलोवाट अंकित है, यह तीन घंटे के लिए कार्य करती है। प्रयुक्त ऊर्जा तथा प्रवाहित विद्युत धारा की गणना कीजिए। इन सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिए। अगला अथवा में देखिए कि किसी चुंबकीय क्षेत्र में धारावाही चालक पर लगने वाले बल को बढ़ाने के लिए दो उपाय बताइए। इस प्रकार इस प्रभाव पर कार्य करने वाले एक उपकरण का नाम बताना है और नामांकित चित्र में फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम आपको जरूर याद रखना है। देखिए फ्लेमिंग के बाएं हाथ क्या होता है, इसको आप जरूर याद रखिएगा, इस प्रकार से होता है, ठीक है। तो देखिए ये क्या होता है कि चुंबकीय क्षेत्र को दिखाता है और ये किसको दिखाता है? विद्युत धारा की दिशा को, तो ये बल की दिशा को दिखाता है। तो ये होता है फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम के अनुसार, ठीक है, कि जो ये अंगूठा से देखिए ये अंगूठा अंगूठा से सटी हुई जो उंगली होती है चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को, और मध्य वाली उंगली उंगली जो होती है धारा की दिशा को दिखाता है। तो जो अंगूठा होगा वो किस धारा किसकी दिशा को दिखाएगा, तो इसे भी आप तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ से आपका प्रारंभ होता है उपखंड ख, जिसमें पच्चीसवां नंबर का जो सवाल है, निम्नलिखित यौगिकों में आईयूपीएसी आपको नाम लिखना है। इन सभी का आईयूपीएसी नाम आप कैसे लिखेंगे? जैसे देखिए यहाँ पे C H two double bond C H bond C H two, यहाँ पे सी एल है, तो इसका कैसे लिखेंगे? तो इसका देखिए आईयूपीएसी जो नाम होगा थ्री, देखिए एक दो तीन, तीसरे स्थान पे क्लोरीन है तो आप लिखेंगे थ्री क्लोरो, क्लोरीन को क्या लिखेंगे? क्लोरो।
थ्री क्लोरो लिखेंगे। और देखिए यहाँ पे देखेंगे तो ये क्या है, पहले एक स्थान पे तो यहाँ पे वन हो जाएगा और वन टू थ्री यहाँ तीन को कार्बन है तो क्या हो जाएगा, प्रोपीन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, प्रोपीन। ठीक, तो थ्री क्लोरो वन प्रोपीन हो जाएगा। यहाँ पे देखिए इसका आप कैसे लिखेंगे, अब यहाँ पे देखिए कि ये आपका कार्बन, जैसे कार्बन की संख्या एक दो तीन को कार्बन है, लेकिन ये देखिए दूसरे स्थान पे इधर से भी देखेंगे तो देखिए एक दो देखेंगे या इधर से गिनेंगे तो एक दो देखेंगे, यानी दूसरे स्थान पे क्या हाइड्रोक्साइड है तो लिखेंगे two hydroxide, two hydroxide, two hydroxide लिखेंगे, हाइड्रोक्सी लिखेंगे ना, हाइड्रोक्साइड ना, हाइड्रोक्सी, टू हाइड्रोक्सी लिखेंगे। और देखिए तीन कार्बन होने का मतलब प्रोपेन होगा, प्रोपेन। अब यहाँ पे सी डबल ओ एच रहता है, ये कार्बोक्सिलिक अम्ल का क्रियात्मक समूह है, तो इसमें क्या हो जाएगा, प्रोपेनोइक अम्ल जोड़ देंगे, प्रोपेनोइक अम्ल हो जाएगा, प्रोपेनोइक अम्ल हो जाएगा इसका यूपीएससी नाम। अगला देखिए, अब इसका यूपीएससी नाम आपको लिखना है कि देखिए ये दिया है C H two H five C two H five C two H five, ऊपर जो कि लिखा है C H two C H C H two हो गया, तो इसका यूपीएससी जो नाम होगा तो देखिए फोर एथिल हो जाएगा। कितने एथिल होंगे, फोर एथिल हेक्सेन हो जाएगा। ये देखिए चार को कार्बन है तो इसलिए ये क्या हो जाएगा, हेक्सेन हो जाएगा, हेक्सेन, हेक्सेन, ठीक है, तो फोर एथिल हेक्सेन हो जाएगा। यहाँ पे देखिए इसका आपको लिखना है, देखिए यहाँ पे एच है, यहाँ पे C L I B R और यहाँ पे क्या है, सी है, तो यहाँ सी होने का मतलब तो कार्बन हो जाएगा, मतलब एक कार्बन है, जबकि यहाँ पे देखिए C L I B R है, यहाँ पे लिखेंगे ब्रोमो, देखिए क्या लिखेंगे, ब्रोमो, बी आर को क्या बोलेंगे, ब्रोमो, आई को बोलेंगे आयोडो, आयोडो, फिर इसके बाद सी एल को क्या बोलेंगे, क्लोरो बोलेंगे, क्लोरो। फिर इसके बाद ये सी एक कार्बन है तो क्या हो जाएगा, मेथेन हो जाएगा, मेथेन। इसका मतलब इसका यूपीएससी नाम क्या होगा, ब्रोमो आयोडो क्लोरो मेथेन, ठीक है। तो इस प्रकार से आईयूपीएसी आपको नाम लिखना है। देखिए सत्ताईस नंबर का जो सवाल है कि निम्नलिखित रासायनिक समीकरणों को संतुलित करना है। आप रासायनिक समीकरणों जैसे संतुलित करना कैसे करेंगे, दोनों पक्षों में परमाणु की संख्या बराबर करना है। तो देखिए कैसे बराबर होगा, सी सिक्स यहाँ पे है तो यहाँ पे छः कार्बन है, तो जबकि इधर कितने कार्बन है आपके, तो इधर एक कार्बन है तो यहाँ पे छः ले लीजिएगा, छः कार्बन आपके बराबर हो जाएंगे। जब यहाँ हाइड्रोजन कितना है, बारह है, जबकि यहाँ पे हाइड्रोजन कितना है, दो है, तो बारह करने के लिए छः यहाँ पे लेंगे, छः दूना के बारह हो जाएगा। ऑक्सीजन देखिए छः यहाँ पे दो इधर, लेकिन यहाँ छः दूना के बारह, छः अट्ठारह, तो छः ऑक्सीजन करने के लिए छः यहाँ पे लेंगे, तब जाके ये आपके दोनों पक्षों में परमाणु की संख्या बराबर हो जाएगा और एक संतुलित रासायनिक समीकरण आपका हो जाएगा। इसी तरह इसको भी संतुलित करना है तो देखिए सी ए इधर एक है तो इधर भी सी ए आपका कितना है, एक है। फिर इसके अलावा कार्बन की संख्या देखिए एक है, तो यहाँ पे कार्बन की संख्या क्या है, एक है, बराबर है अभी तक। ऑक्सीजन इधर तीन है, तो जबकि यहाँ दो और तीन, तीन को ऑक्सीजन भी बराबर है। हाइड्रोजन इधर एक है, इधर हाइड्रोजन कितना है, दो है। क्लोरीन इधर एक है, तो इधर क्लोरीन दो है, तो यहाँ हाइड्रोजन की संख्या दो और क्लोरीन की संख्या दो करने के लिए यहाँ पे क्या लेना पड़ेगा आपको, दो लेना पड़ेगा। तो टू एच सी एल जाके संतुलित रासायनिक समीकरण आपका हो जाएगा। अगला देखिए N two plus H two इधर है, यहाँ एन एच थ्री है, तो इसको बराबर करने के लिए दो हाइड्रो, यहाँ पे नाइट्रोजन की संख्या दो है, तो दो करने के लिए यहाँ पे दो करना पड़ेगा। तो यहाँ पे अब कितना हो गया, हाइड्रोजन तीन दूना के छः हो गया, तो हाइड्रोजन की संख्या छः करने के लिए यहाँ पे तीन ले लीजिएगा। तो इस प्रकार से क्या हो जाएगा, संतुलित रासायनिक समीकरण आपका हो जाएगा। अगला देखिए आपका, जैसे यम एन मैग्नीज यहाँ पे एक है, मैग्नीज यहाँ पे भी एक है, मैं दोनों पक्षों में भी मैग्नीज सेम है। इसके अलावा ऑक्सीजन इधर दो है, जबकि यहाँ पे ऑक्सीजन एक है, तो ऑक्सीजन की संख्या दो करने के लिए यहाँ पे दो लेंगे, तो जिससे ऑक्सीजन की संख्या आपका बराबर हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आप हाइड्रोजन की संख्या देखेंगे एक है, लेकिन यहाँ पे दो दूना के चार हाइड्रोजन की संख्या होगा। अब हाइड्रोजन की संख्या चार करने के लिए यहाँ पे चार आपको लेना पड़ेगा, तो चार हाइड्रोजन की संख्या दोनों पक्षों में हो जाएगा। लेकिन क्लोरीन की संख्या देखिए चार है, इधर दो और दो चार, यानी कि ये संतुलित रासायनिक समीकरण हो गया। अब देखिए आपका अगला सवाल जो है अथवा में कि निम्नलिखित पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है, यह टोटल छः नंबर का है। आप ऑक्सीकरण अभिक्रिया क्या है इसे एक बार जरूर देख लीजिए। प्रतिस्थापन अभिक्रिया, तो प्रतिस्थापन अभिक्रिया को ही विस्थापन अभिक्रिया के नाम से भी जाना जाता है, यह भी आपको बताए हैं। विस्थापन अभिक्रिया, इस पॉइंट को भी एक बार आप जरूर देख लीजिए। इसके अलावा भर्जन क्या होता है, आप भर्जन पढ़ लीजिए साथ में, ठीक है, भर्जन हुआ, निस्तापन हुआ, तो ये अभिक्रिया आप जरूर से एक बार देख लीजिए, इनको छोड़ के मत जाइएगा, इन सभी को एक एक बार देख के चले जाइएगा। ये एक प्रकार का एकदम वायरल प्रश्न है। अगला प्रश्न देखिए उपखंड ग अट्ठाईस, मेंडल के नियमों का वर्णन कीजिए। मेंडल के नियम के बारे में आप पढ़ लीजिए। इसके साथ में आप पढ़ लीजिए कि एक आवृतबीजी पौधों में निषेचन के पश्चात होने वाले परिवर्तन का विवरण दीजिए। इस सवाल को भी आपको पढ़ना है। साथ में आपको पढ़ना है कि पर्यावरण को बचाने के लिए पांच प्रकार के आर, कैपिटल आर जो होता है वर्णन करना है। इस जो पांच प्रकार के आर होते हैं ये आर, इसका क्या मतलब है आपको बताना है। साथ में मानव के नर प्रजनन तंत्र का सचित्र वर्णन आपको करना है। और साथ में अगला पुष्प के बारे में, पुष्पी पादपों में लैंगिक जनन पर एक निबंध लिखना है। ठीक है, तो ये जितने भी प्रश्न बताएं इन सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार करके पेपर में चले जाइएगा, आपको यही सब सवाल देखने के लिए मिलेगा। तो फ्रेंड्स ये वीडियो आपको कैसा लगा, वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।